नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे औरत को मर्द का ऐसा कौन सा अंग है जिसे छूने से आप अमीर बन जाओगे। chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि रात को पति का कौन सा अंग पत्नी को जरूर पकड़ना चाहिए, जिसकी वजह से घर में धन की वर्षा होती है और पूरे घर में खुशियों का माहौल छा जाता है। दोस्तों, एक इंसान कई तरह के रिश्तों में बंधे होते हैं। इसी में से पति पत्नी का रिश्ता एक पवित्र रिश्ता है। यह रिश्ता दोनों को और उनके परिवारों को भी बांध कर रखता है। किसी भी रिश्तों को तभी तक मजबूत बनाया जा सकता है जब रिश्तों में अटूट विश्वास और प्रेम हो। ऐसे में अगर पति पत्नी के बीच विश्वास की कमी आ जाती है तो उनके रिश्तों में धीरे धीरे दूरियां आने लगती हैं। पति और पत्नी एक दूसरे के साथ हर सुख दुख साझा करते हैं, लेकिन कई बार कुछ ऐसी बातें भी हो जाती हैं जो एक दूसरे को नहीं बता पाते। शायद यही बात है कि उनके टूटते रिश्तों को बचाकर नहीं रख पाती हैं। अगर आप भी शादीशुदा हैं तो बीते हुए कल की बात तो हम अपनी जिंदगी में भले ही कितने भी आगे क्यों न बढ़ जाएं, लेकिन अतीत की कुछ यादें ऐसी होती हैं जिन्हें हम चाह कर भी भुला नहीं पाते हैं। आज के समय में हर किसी को प्यार होना आम बात है। बहुत सी महिलाएं अपने पति से अपने पहले प्यार की बातें छुपा कर रखती हैं और उन्हें अपने दिल में ही दबा कर रखना चाहती हैं। इसका यही कारण है वह अपनी कड़वी यादों को साझा करके अपने आज को खोना नहीं चाहती हैं। अपनी पत्नी से छुपाकर कुछ भी ना रखें, इससे उनके रिश्ते अच्छे बने रहेंगे। यह नियम पुरुष और स्त्री दोनों पर ही लागू होते हैं। महिलाओं का जीवन सबसे कठिन होता है, क्योंकि मासिक धर्म की पीड़ा जैसी कई दुख महिलाएं चुपचाप सहती रहती हैं। दुनिया की अधिकतर महिलाएं अपने पति को अपनी बीमारी के बारे में नहीं बताती हैं। वह नहीं चाहती कि उनके पति उनकी बीमारी को लेकर किसी प्रकार के तनाव में रहे। वह ऐसा सोचती हैं कि अब ठीक हो जाऊंगी, तो ऐसे में पति को परेशान करके कोई फायदा नहीं होने वाला। हकीकत में अपने पति को तनाव मुक्त रखना चाहती हैं। दोस्तों, हम सभी इंसान प्यार के भूखे होते हैं। प्यार की उम्मीद जहां होती है हम वहीं खींचे चले जाते हैं। प्यार में कोई बुराई नहीं है, लेकिन शादी के बाद किसी भी तरह का सीक्रेट रखना भारतीय समाज में ठीक नहीं माना जाता है।
कोई महिला अपने पति को अपने सीक्रेट के बारे में नहीं बताती है, उन्हें इस बात का डर रहता है यह सीक्रेट उनके और उनके पति के बीच में दरार ना ले आए। दोस्तों, chanakya niti के अनुसार पत्नी को पति का कौन सा अंग अवश्य छूना चाहिए? दोस्तों, हमारे भारतीय परंपरा के अनुसार सामान्यतः सभी लोगों के घर में बड़े बुजुर्ग, संत महात्मा बुद्ध के पैर छूने चाहिए। पैर छूने की परंपरा काफी पुराने समय से चली आ रही है। परंपराओं के पीछे कई कारण मौजूद हैं। शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है बड़े लोगों के पैर छूने से पुण्य में बढ़ोतरी होती है, साथ ही उनके आशीर्वाद स्वरूप हमारा दुर्भाग्य दूर होता है और मन को शांति मिलती है। लेकिन हमारे यहाँ बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेने के साथ ही पति के पैर छूने की भी परंपरा बनाई गई है। वैसे आजकल अधिकांश लोग इसे दकियानुसी सोच मानते हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि सुबह उठकर सबसे पहले पति के पैर छूने चाहिए और शाम को जब पति घर पर आए तब भी उसके पैर अवश्य छूने चाहिए, क्योंकि इससे पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। कहते हैं कि पति के पैर छूना यानी उसके प्रति समर्पण भाव जगाता है। जब मन में समर्पण का भाव आता है तो अहंकार स्वतः ही खत्म हो जाता है। इसीलिए पति के चरण स्पर्श करने की परंपरा बनाई गई है ताकि मन में हमेशा के लिए सम्मान की भावना रहे। और दोस्तों, ऐसे घरों पर सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और ऐसे लोग बहुत जल्दी मालामाल बन जाते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।